नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर Arvind Kejriwal से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जहां सुनीता केजरीवाल ने आम आदमी पार्टी की बैठक बुलाई है। शीश महल में यह बैठक होनी है। जो लगातार पार्टी के विधायक है वो पहुंच रहे हैं। क्या चल रहा है फिलहाल वहां पे, किस तरीके की गतिविधि बनी हुई है, सुनीता केजरीवाल ने क्यों बैठक बुलाई है, इस खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारे साथ न्यूज़ रूम से जुड़े हुए हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. क्यों अचानक से सुनीता केजरीवाल ने बैठक बुलाई?
देखिए, सुनीता केजरीवाल तो कल तक बता रही थी कि हम हाउसवाइफ हैं।
हम्म,
आज पिछले चार दिनों में जिस तरीके का बर्ताव रहा है सुनीता केजरीवाल का, वो डी फैक्टो चीफ मिनिस्टर बन गई।
जी।
आप मुख्यमंत्री की पत्नी ही नहीं रही, अब आप आम आदमी पार्टी की लीडर बन गई। आप मीटिंग बुला रही हैं, सारे लोग आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो कई सारे लीडर्स जो मुख्यमंत्री बनने का सपना संजोए बैठे हुए थे, उनको मालूम नहीं था कि Arvind Kejriwal लालू प्रसाद यादव से भी दो कदम आगे निकलेगा और सुनीता केजरीवाल को मुख्यमंत्री बना देगा।
हम्म, हम्म,
ये सब कुचक्र जेल से बैठे बैठे Arvind Kejriwal कर रहे हैं कि कल अगर उनको इस्तीफा देना पड़ा तो मुझे लग रहा है कि सुनीता केजरीवाल को अभी इस बैठक के बाद आम आदमी पार्टी का लीडर चूज कर लिया जाएगा।
जी।
कोई अपना जगह, अपना विधायकी त्याग देगा। इलेक्शन के साथ साथ जो है वो सुनीता केजरीवाल को मुख्यमंत्री और एमएलए बनाने की तैयारी जो है वही साफ-साफ नजर आ रहा है।
हम्म,
खैर, ये मसला तो अपनी जगह पे है। आज इसने क्या किया,
हम्म,
कल से ये मीडिया वाले कह रहे थे कोई बहुत बड़ा खुलासा, बहुत बड़ा खुलासा। आज सवेरे ही हम लोगों ने प्रोग्राम किया था जिसमें हमने बताया था कि कोई खुलासा नहीं होगा, ये सब मीडिया में बने रहने के लिए, और चूंकि मीडिया वालों को ये पैसे दे रखे हैं तो कुछ भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के नाम पे होगा, ये सारे लोग उसको लाइव दिखाएंगे।
हम्म, हम्म,
जितना कूड़ा करकट झूठ अफवाह प्रपंच करना है मीडिया के सामने, सवाल जैसे ही पूछ, पूछा जाने लगा उठ के भाग गई, सीधे उठ के भाग गई।
भाग गई। हम्म,
भाई प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला रहे हो ये डायलॉग करने के लिए, तो वीडियो बना करके भेज दो।
हम्म,
ये तमाशा क्यों कर रहे हो, ये तमाशा क्यों कर रहे हो जब सवालों का जवाब ही नहीं देना है कि ये किस बात का प्रेस कॉन्फ्रेंस है।
हम्म,
जैसे तुम्हारे गुरु Arvind Kejriwal, ये सुनीता केजरीवाल, ये सारे लोग कर रहे हैं, तो क्या क्या किया इसने?
हम्म,
इसने बता दिया कि अब हमारी भी गिरफ्तारी होगी। गिरफ्तारी तो होगी, होना भी चाहिए।
हम्म,
और ये गिरफ्तारी बीजेपी नहीं करवा रही, तुम और सौरभ भारद्वाज जेल के अंदर जाओ, इसका इंतजाम Arvind Kejriwal ने किया है। भाई अभी तक तो आतिशी मार्लेना को लेकर के लोग बातचीत नहीं कर रहे थे और सारा भंडाफोड़ जो है खुद इसने कर दिया।
हम्म, हम्म,
बोलते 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 पता नहीं है क्या क्या बोल गई, तो उसको तो समझना पड़ेगा। इसने कहा कि मेरे बहुत ही करीब मित्र ने मुझे आकर के यह ऑफर दिया।
हम्म,
बड़ी अजीब बात है, तुम्हारा करीबी मित्र वो बीजेपी के लिए काम करता है। भाई कैसे मित्र हैं तुम्हारे और कैसी तुम्हारी राजनीति है कि तुम अपने सबसे करीबी मित्रों को भी आम आदमी पार्टी के साथ वो जुड़ा रहे इसके लिए कन्विंस नहीं कर पाती, और वो आकर के कह रहा है कि भाई तुम बीजेपी में आ जाओ तुम्हारा करियर।
हम्म,
मुझे तो समझ में आता करियर, राजनीति को करियर समझने वाले हैं ये लोग। और इसने कहा कि मेरे परिवार वालों के ऊपर ईडी की कार्रवाई होगी नहीं तो बीजेपी में ज्वाइन कर लो।
हम्म,
कार्रवाई होगी नहीं, कार्रवाई हो चुकी है और कार्रवाई हो रही है।
हम्म,
तुमने परिवार को घसीटा है तो इसका खुलासा भी कर देना चाहिए। हिम्मत है तो अपने जीजा जी का नाम बताओ इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। ये तो हम लोगों को अंदर घुसने नहीं देते हैं, नहीं तो एक सवाल अगर पूछ, एक सवाल का ये जवाब नहीं दे पाएगा, दे पाएगी ये आतिशी मार्लेना।
हम्म,
तुम अपने जीजा जी का नाम बताओ, कौन है वो, किस चैनल का वो एडिटर इन चीफ था, क्या उस चैनल के जरिए गोवा के अंदर पैसे बांटे गए या नहीं बांटे गए, इस सवाल का जवाब दो ये शराब घोटाले में। और इसीलिए ये कह रही है, अभी मैं कहानी बता रहा हूं आपको, कुछ दिनों के बाद यही सारी चीजें आएगी बाहर।
हम्म, हम्म,
इनका एक जीजा है, दलाल पत्रकार है, वो हिंदुइज्म, बीजेपी, आरएसएस को गाली देकर के पुराना एनडीटीवी वाला वो एक टीवी चैनल खोला था, बंद हो गया। कहां से पैसे आए थे? शराब घोटाले के पैसे से चैनल खुल रहा था। जवाब देने के लिए तो इन लोगों के पास जवाब नहीं है। ये आकंठ सर से लेके पांव तक ये केजरीवाल और उसके चट्टे बट्टे भ्रष्टाचार में डूबे पड़े हुए हैं।
राघव चड्ढा का भी नाम लिया है इन्होंने।
भाई राघव चड्ढा को तो लेकर के तो आ जाओ, नाम तो लेना बाद में। भाई राघव चड्ढा वापस आएगा ये गारंटी दोगी तुम? ये चिकनी चुपड़ी बातें।
पहला तो सवाल यह है कि भाई केजरीवाल तुमको यह जवाब दे रहा है। अच्छा, क्या कह रही है कि चार नेताओं को, और ये, ये सौरभ भारद्वाज भी आया। ये लोग देखिए, ये झूठ बोलने में बड़े एक्सपर्ट हैं। They make a poker face. वो जो जुआरी जो होते हैं ना, जो कार्ड आता है तो बिना किसी एक्सप्रेशन के कार्ड को देख लेते हैं, बहुत बढ़िया कार्ड आया या खराब कार्ड आया तो अपने चेहरे पे मालूम नहीं होने देते हैं। ये इतने शातिर हैं। जो जुआरियों वाला जो चेहरा होता है वो ये जो है अपने चरित्र में इन लोगों ने ढाल लिया है। क्या कह रहे हैं भाई, चार बड़े लीडर को जो है अंदर डाल दिया। अरे चार नहीं है, पांच है। और मीडिया वाले भी क्योंकि माल खाकर के सब बैठे हुए हैं, वो चार का लगा रहे फोटो, चार चार कर रहे हैं। बस सत्येंद्र जैन जेल में, आ, मनीष सिसोदिया जेल में, और सत-, स-, संजय सिंह जेल में, और केजरीवाल जेल में, और पांचवें का नाम कौन लेगा? तुम्हारा कम्युनिकेशन इंचार्ज ये विजय नायर को न, का नाम क्यों छोड़ देते हो तुम लोग? क्योंकि चोरी पकड़ी जाएगी, क्योंकि उसके खिलाफ इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस है। पार्टी से बाहर निकाल दिया क्या उसको? पार्टी से बाहर निकाल दिया? ये विजय नायर, ये केजरीवाल के घर के बगल में वो जो कैंप ऑफिस है केजरीवाल का, मुख्यमंत्री का, उसका वो इंचार्ज हुआ करता था।
रिपोर्ट का आदान प्रदान तो वही होता था ना।
वो सारा कुछ वही काम कर रहे थे ये लोग। तो इसने क्या कहा कि भाई चलो भाई अब इसको जो है हम पूरी तरीके से इसको चेंज करते हैं। केजरीवाल गेम कर गया। केजरीवाल जो है वो कि भाई पहले लोगों को बेवकूफ बना दिया कि भाई हम जेल से इस्तीफा नहीं देंगे, हम जेल से सरकार चलाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, और पत्नी को तैयार कर लिया। capital tv ने पहले ही स्टोरी की थी। आपको एक कहानी मैं बता दूं, जब पंजाब के चुनाव हो रहे थे तो पंजाब का ये मुख्यमंत्री बनना चाह रहा था। क्यों? इसको दिल्ली में मजा नहीं आ रहा था, दिल्ली में पावर नहीं है, ये एलजी को ज्यादा पावर है। इसलिए आप देखिए फ्रस्ट्रेशन में ये कहता था कि कौन एलजी, कहां का एलजी, सर पे बिठा दिया है एलजी, तो इसको मजा नहीं आ रहा था। So he wanted to become the prime chief minister of Punjab. और जब वो पंजाब के चुनाव से पहले ही इस सुनीता केजरीवाल को वीआरएस दे करके, वो इनकम टैक्स आईआरएस ऑफिसर है, ये दोनों बैचमेट हैं, और उससे वीआरएस दे वहां से इस्तीफा दिलवा करके घर बिठा लिया था। उस समय ही इसकी प्लानिंग थी मनीष सिसोदिया नहीं कि मैं चला जाऊंगा पंजाब और दिल्ली थमा दूंगा सुनीता केजरीवाल के हाथ। अब ये जेल में गया है तो जेल से ही वो आदेश दे रहा है। भाई मिलने वालों की लिस्ट में आतिशी और सौरभ भारद्वाज का नाम क्यों नहीं है?
हम्म।
क्योंकि ये सब जो है ये प्यादे हैं। आदेश जो है सुनीता केजरीवाल को दिया जा रहा है और विभव को दिया जा रहा है। तो ये जो अभी मीटिंग चल रही है, ये मीटिंग अपनी लीडरशिप को पुख्ता करने के लिए, ये एक मीटिंग होगा, दो मीटिंग होगा, ये जब ऐसा हो जाएगा कि भाई सारे लोग जो है सुनीता केजरीवाल को अपना लीडर मानने लग जाएंगे भाई कि भाई अब केजरीवाल नहीं है तो उनकी पत्नी ही हमारी लीडर है, तो वो प्लान बी है।
हम्म, ये मीटिंग क्यों बुलाई गई?
प्लान बी ये है कि केजरीवाल को मजबूरन आज न कल तो इस्तीफा देना ही है।
जी।
वो इतना ड्रामा करे वो लोगों के लिए, पब्लिक कंजम्पशन के लिए है, लेकिन जो लोग जान रहे हैं, समझ रहे हैं, वो तो उनको देना ही पड़ेगा इस्तीफा, तो उनकी पत्नी के लिए ग्राउंड बनाए जा रहे हैं। लेकिन ये जो झूठ बोलने वाले जो आम आदमी पार्टी के तमाम जो लीडर्स हैं, अगर तुमको किसी ने ऑफर दिया तो नाम बताओ, एफआईआर दर्ज करो, और नहीं तो भारतीय जनता पार्टी को आतिशी के खिलाफ एफआईआर दर्ज करनी चाहिए।
हम्म। हाँ, बिल्कुल, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये बयान आया है कि आप नाम बताइए वरना हम एफआईआर दर्ज करें।
बिल्कुल एफआईआर दर्ज करना चाहिए। आप बैठ करके मीडिया में आकर के रोज जो है अनर्गल आरोप लगाएंगी और इस देश को पागल बनाएंगी तो ये तो चलेगा नहीं।
जी।
ये लोग हिंदुस्तान के लुंज पुंज कानून का गलत इस्तेमाल, उसके लूप होल्स का इस्तेमाल करके संविधान का मखौल उड़ा रहे हैं और ये मीडिया पैसे खाकर इन लोगों को ये तमाशा करने के लिए बाकायदा खुली छूट दे रखी है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए। तो सुनीता केजरीवाल ने आज शीश महल में मीटिंग बुलाई है, वहां आम आदमी पार्टी के जो तमाम विधायक हैं वो पहुंच रहे हैं। एक तरफ से सुनीता केजरीवाल अब ये दिखाने और जिताने की कोशिश में लग गई हैं कि आम आदमी पार्टी का कोई सबसे मेन लीडर है तो वो है, और इसीलिए शायद ये मीटिंग बुलाई जा रही है, जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया, ताकि लोगों को पता चल सके, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं, नेताओं, विधायकों को पता चल सके कि अब केजरीवाल के बाद अगला सीएम अगर कोई दिल्ली का होगा तो वो सुनीता केजरीवाल ही होंगे। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए capital tv, कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं दिव्या, नमस्कार।